राधा नाम की महिमा। एक बार एक संत जी किसी गाँव के निकट आश्रम पर भागवत की साप्ताहिक कथा कर रहे थे। तीसरे दिन के वृत्तांत में वह कथा करते हुए बताने लगे, अनेक प्रकार के लोग जो पाप कर्म करते हैं, उन्हें अनेक प्रकार के नर्क में जाना पड़ता है, लेकिन एक उपाय है जिसके द्वारा नर्क में जाने से बचा जा सकता है। एक बार सच्चे हृदय से राधा नाम पुकार लो तो वह नर्क में नहीं जाता है। एक सेठ जी जो रोज आकर सत्संग सुना करते थे, सत्संग समाप्ति के पश्चात वह संत जी के चरणों में आकर बड़े जोर से रोने लगे। संत जी ने कहा, अरे सेठ जी, क्यों रोते हो? तुम्हारा मन उदास क्यों है? सेठ जी रोते हुए कहने लगे, भगवान, आपकी कृपा से मुझे सब कुछ प्राप्त है, पर मेरे मन को एक ही बड़ी चिंता सताती है। संत जी कहने लगे, कहिए कौन सी चिंता है? भागवत कथा में नर्क का वर्णन किया है और वर्णन करते हुए बताया है कि जीवों को अनेक पापों से नर्क की प्राप्ति होती है, लेकिन एक उपाय है जिसके द्वारा नर्क में जाने से बचा जा सकता है। तो प्रभु, मैं तो काफ़ी आपकी शरण में हूँ, रोज सत्संग सुनने आता हूँ। मेरे मन में तो यह विश्वास है कि आप संतों की कृपा से, भागवत की कृपा से मेरा उद्धार तो हो ही जाएगा, लेकिन मेरा एक छोटा भाई है जिसकी उम्र पचास साल है। वह ना सत्संग में जाता है, ना परमात्मा में विश्वास करता है और ना ही प्रभु का नाम का सुमिरन करता है। उसका उद्धार किस प्रकार होगा? मुझे उसकी बड़ी चिंता सताती है। मैं उसे बहुत बार समझाने का प्रयास भी करता हूँ, इस संसार के काम तो होते रहेंगे, तुम भगवान का नाम का स्मरण भी किया करो। तब वह कहता है, ऐसा करने से कुछ नहीं होता है, तुम भी मत किया करो। मैं जितना आस्तिक हूँ, प्रभु के प्रति जितनी मेरी आस्था है, वो उतना ही कट्टर और अनिश्वरवाद भी, वादी भी। तब संत जी ने कहा, क्यों चिंता करते हो, एक दिन उसका भी उद्धार हो जाएगा। सेठ जी रोते हुए कहने लगे, भगवान, उसका उद्धार कब होगा? आप जैसे महापुरुष हमारे गाँव में आए हैं, मुझे तो आप पर यकीन है, आप ही उसका उद्धार करके जाएँगे। तब आप कैसे भी कृपा करके मेरे घर आइए और एक बार उसको मुख से श्री राधा नाम का उच्चारण कराइए। सेठ जी के विनय सुनकर संत जी कहने लगे, कल सत्संग समाप्ति के पश्चात मैं आपके घर आऊँगा और उसे परमात्मा का सुमिरन अवश्य कराऊँगा। दूसरा दिन हुआ, सेठ जी अपने घर गए, संत जी के आने का इंतजार करने लगे। आश्रम पर कथा का समाप्ति हुई।
अब संत जी अपने वचन के अनुसार सेठ जी के घर पहुँचे। जैसे ही घर पहुँचे, सेठ जी ने बड़े श्रद्धा भाव से संतों का स्वागत किया। उन्होंने अपने भाई को बुलाकर कहा, संत जी आज हमारे घर पधारे हैं, उनका दर्शन कर लो। वह अंदर से बैठे बैठे कहने लगा, मुझे ना किसी संत से मिलना है और ना ही किसी भगवान से मिलने की इच्छा है, तुम ही उनका पेट भरो। संत जी ने जब यह वचन सुने, सेठ जी रोते हुए कहने लगे, भगवान जी देखा आपने, आपके सामने ही आपका अपमान कर रहा है। संत जी कहने लगे, सेठ जी ख्याल न कीजिए, सब कुछ अच्छा होगा। अब सेठ जी को दिलासा देते हुए संत जी पलंग से उतरे और उसके भाई के कक्ष में आ गए और उसके कंधों पर हाथ रखकर कहने लगे, और बताओ आज तक कितना कमाया? वह संत जी को इस प्रकार अपने नज़दीक देखकर कहने लगा, अपना हाथ मेरे कंधे से हटाओ, मैं ना संतों को मानता हूँ ना भगवान को मानता हूँ। लोग जितने आस्तिक होते हैं उतना ही कट्टर नास्तिक भी होते हैं। मैं भगवान को नहीं मानने वाला, आप मेरे नज़दीक क्यों आ गए? संत जी कहने लगे, मैं तो अपना काम करने आया हूँ। संतों का काम होता है लोगों का उद्धार करना। आज तुम्हारे उद्धार का कार्य मिला है तो अवश्य करके ही जाऊंगा। वह सेठ के भाई से भी बड़ा कट्टर था। वह कहने लगा, आपको किसी का भी उद्धार करना है कर लीजिए, पर मेरा उद्धार आप नहीं कर सकते, मैं कुछ भी नहीं करने वाला हूँ। सेठ जी की भाई को देखकर संत जी मुस्कुरा कर कहने लगे, एक बार राधे राधे बोल दो। वह सेठ जी का भाई कहने लगा, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। संत जी ने फिर कहा, राधे राधे बोल दो। वह कहने लगा, नहीं कहूँगा। फिर संत जी ने कहा, राधे राधे बोलो। वह कहने लगा, मैंने कहा ना, मैं नहीं बोलूँगा। तब संत जी पुनः सेठ जी के पास आए और कहने लगे, अब आपने मेरे ऊपर यह जिम्मा सौंपा है, अब मैं जैसा करूँगा आप बीच में नहीं आना। आप सारे परिवार वाले बाहर जाके बैठ जाओ, जब तक मैं आपको बुलाऊं नहीं, एक भी परिवार वाला इस कक्ष में ना आए। अब इस प्रकार सेठ जी अपने परिवार सहित बाहर जाकर बैठ गए। अब कक्ष में सिर्फ संत जी और सेठ जी का भाई था। संत जी ने पुनः प्रेम से कहा, अरे भैया एक बार राधे राधे बोल दो। वह कहने लगा, मैंने आपसे मना किया है ना, मैं नहीं कहता, ना भगवान को मानता ना भगवान की बातें मानता हूँ, मैं कट्टर नास्तिक हूँ। संत जी पुनः उसे प्रेम से हंसाते हुए कहने लगे, जितने तुम कट्टर नास्तिक हो उतना ही मैं आस्तिक हूँ। मैंने अगर निश्चय कर लिया है कि तुम्हारे मुंह से राधा का नाम सुन के ही जाऊंगा और पक्का समझ लेना तुम्हें मुख से राधा का नाम निकलेगा ही। वह कहने लगा, आप कितना भी प्रयास कर लो, मैं एक बार भी नाम नहीं लेने वाला हूँ। अब संत महापुरुष होते हुए भी बड़े दयालु थे। वह लीला मात्र उन्होंने क्या किया, वह सेठ के भाई का हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ कर जोर से घुमाने लगा। अब वह सेठ जी ठहरा पचास साल का वृद्ध अवस्था थी। संत जी वृद्ध थे, पर संतों के अंदर भक्ति तेज होता है। उन्होंने जोर से उसका हाथ भाई का घुमाया।
हाथ घुमाकर संत जी ने फिर कहने लगे, कहो राधे राधे। वह कहने लगा, नहीं कहूँगा। अब तो संत जी को जोर से हाथ घुमाकर सेठ जी के भाई को जमीन पर पटक दिया और खुद उसके पेट पर चढ़कर बैठ गए। और संत जी फिर कहने लगे, बोलो राधे राधे। वह फिर कहने लगा, नहीं कहूँगा। अब तो संत जी के उसको दोनों हाथों को पकड़कर उसके पैरों को बांध दिया और कहने लगे, कहो राधे राधे। अब ऐसी अवस्था में वो सोचने लगाता है कि यह संत तो मुझे मार ही डालेगा। तब उसने बिना इच्छा के ही एक बार कह दिया, राधे राधे। जैसे ही उसे राधे राधे कहा, संत जी ने उसे हाथ पैर खोल दिए, उसके बंधनों को छोड़कर बाहर आकर कहने लगे, सेठ जी आपका कल्याण हो गया, आपके भाई का भी कल्याण हो गया। सेठ जी कहने लगे, अंदर से बहुत तेज आवाज़ आ रही थी। तब संत जी कहने लगे, आपने काम ही ऐसा दिया था, आपने कहा था ना कि नास्तिक है, कभी कुछ नहीं बोलता है, बोलता ही नहीं है। आज आपके भाई ने राधे राधा नाम का उच्चारण कर लिया है, उसका कल्याण हो गया। अब मैं जा रहा हूँ, कल से पुनः मेरी कथा है। अब संत जी तो अपने स्थान पर लौट आए। सेठ का भाई जमीन से उठकर अपने भाई के पास से कहने लगा, यह कैसे संत थे, मुझसे झगड़ा करने आ, आ गए थे, ऊपर से चढ़कर बैठ गए थे और कहने लगे, अगर राधे राधे का नाम उच्चारण नहीं करोगे तो मैं तुम्हारे ऊपर ऐसे ही बैठे रहूँगा। अब उसकी बातें सुनकर सेठ जी भी हंसने लगे। वह हंसते हुए मन से भगवान को धन्यवाद देते हुए कहने लगे, प्रभु आपने संत जी, संत भी बड़े दयालु हैं, खुद कष्ट रह के भी सहकर भी लोगों को कल्याण करते हैं। समय व्यतीत होता गया, मुश्किल से पाँच छः महीने गुजरे होंगे। अचानक एक दिन छोटे भाई की देहांत हो गया। शरीर समाप्ति के पश्चात आत्मा शरीर से अलग हो जाती है। वो आत्मा ही ऊपर यमराज के पास जाकर सारे हिसाब किताब देती है। अब इस व्यक्ति का हिसाब किताब खोला गया। यमराज ने चित्रगुप्त से कहा, जो आज इंसान हमारे पास आया है, आ गया है, उसका हिसाब क्या है? चित्रगुप्त कर्मों के हिसाब से देखकर बताने लगा, भगवान भगवान इसने अपने जीवन में कभी परमात्मा का नाम सुमिरन नहीं किया है, सदा पाप ही पाप किए हैं, इसे तो सीधे नर्क में भेज दिया जाए। यह यमराज के आदेश अनुसार जैसे ही उसे नर्क भेजा जा रहा था, तभी चित्रगुप्त ने कहा, भगवान एक बात और है। यमराज जी ने कहा, कौन सी बात? चित्रगुप्त ने कहा, भगवान एक बार संतों के कहने से इसने राधा नाम का उच्चारण किया है। अब एक बार राधा नाम का उच्चारण यमराज ने दूतों से कहा, थोड़ी देर रुक जाइए, इसका हिसाब किया जाएगा, इसके बाद ही नर्क इसे नर्क में भेजा जाएगा। यमराज ने पुनः चित्रगुप्त से कहा, जल्दी से इसका हिसाब देखो और कहीं इसने परमात्मा का नाम उच्चारण तो नहीं किया है। चित्रगुप्त ने फिर से पुनः सारा हिसाब देखा और देखकर कहने लगा, भगवान इसने एक बार जो नाम उच्चारण किया है वह संतों के भय से ही किया था, दिल से भी नहीं किया था, पर एक बार उच्चारण किया है। अब यमराज जी विचार करने लगे कि अब एक बार राधा नाचरण और सारा जीवन पाप में, अब क्या किया जाए।
तब यमराज ने उसी इंसान से पूछा, एक बात बताओ, ये हम तुम्हें पहले राधा नाम का फल दें या तुम्हें नर्क में भेज दिया जाए? तब वह भक्त हाथ जोड़कर कहने लगा, भगवान नर्क में तो जाना ही है, इससे अच्छा है आप मुझे एक बार राधा नाम का उच्चारण का फल दे दो, फिर मुझे जहाँ चाहो वहाँ भेज देना। तभी यमराज ने यमराज जी ने अपनी पुस्तक खोलकर देखने लगे कि एक बार राधा नाम उच्चारण का फल क्या है। उन्होंने सारी पुस्तकें खोल ली, पर उन्होंने कहीं फल दिखाई नहीं दिया, उनको फल नहीं दिखाई दिया। तब वह विचार करने लगे कि एक बार राधा नाम उच्चारण का फल तो मुझे पता ही नहीं है। तब वह अपनी शंका को निवारण करने के लिए उस भक्त को अपने साथ लेकर नरक लोक में आ गए। स्वर्ग में आकर यमराज ने इंद्रदेव से कहा, इंद्रदेव मुझे बताइए, एक बार राधा नाम को उच्चारण करने वाला फल क्या है? तब इंद्रदेव ने बहुत प्रयास किया, पर उन्होंने उन्हें भी इसका फल का पता नहीं था। तब वह सब देवता मिलकर ब्रह्मदेव के पास गए। ब्रह्मदेव ने जब इसका सबको देखा तो ब्रह्मदेव ने उससे पूछने लगे, यह आपके साथ इंसान कौन है? तब इंद्रदेव कहने लगे, भगवान इसने एक बार राधा नाम का उच्चारण किया है, बाकी सारा जीवन अपने इसने पाप किया है, हमें पता नहीं है राधा नाम का उच्चारण का फल क्या है, इसलिए हम आपके पास आए हैं। तब ब्रह्मा जी ने तब ब्रह्मा जी ने बड़ा प्रयास किया, राधा नाम के उच्चारण का फल क्या है, अब उन्हें भी पता नहीं था। तब वह ब्रह्मदेव कहने लगे कि हम सब मिलकर ही इसे अपने साथ लेकर भगवान शंकर जी के पास चलते हैं। तब वह भगवान शंकर जी के पास पहुंचे। भगवान शंकर जी से प्रार्थना कर कहने लगे कि महादेव, इस इंसान का सारा जीवन पाप में किया है, बस एक बार संतों के कहने से राधा नाम का उच्चारण किया है, अब आप ही बताइए कि इस एक बार राधा नाम के उच्चारण का क्या फल मिलता है। तब महादेव जी ने बड़ा प्रयास से किया और वह भी राधा नाम की महिमा को बता नहीं सके। तब शंकर जी कहने लगे, अब हमें भगवान श्री कृष्ण के पास चलना पड़ेगा, क्योंकि वही राधा के तत्व को जानते हैं। ऐसा सोचकर सब देवी देवता भगवान शंकर के साथ उस इंसान को आत्मा को लेकर भगवान कृष्ण के गौर लोक में धाम में पहुंचे। गौलोक धाम में भगवान श्री कृष्ण राधा जी के साथ अपने आसन पर विराजमान थे। भगवान श्री कृष्ण ने सब देवी देवताओं के सम्मान किया और उसने पूछा, आ, आज अचानक इसे आने का कारण क्या है? तब भगवान शंकर हाथ जोड़कर कहने लगे, भगवान ये यह इंसान इसे धरती से लाया गया है, इसने अपने जीवन में अनेक पाप किए हैं, ए पर एक बार राधा नाम का उच्चारण किया है। यमराज जी पता न कर सके हैं कि एक बार राधा नाम का उच्चारण का फल क्या है। तब वह इसकी जानकारी लेने के लिए इसके साथ इंद्र जी के पास फिर स्वर्ग में आए थे, फिर स्वर्ग से होते हुए ब्रह्मलोक आए, फिर ब्रह्मलोक से होते हुए यह मेरे पास पहुंचे हैं। अब मैं इन सबको अपने साथ लेकर आपके पास लेकर आऊँ आया हूँ। आप अब आप बताइए कि एक बार राधा नाम के उच्चारण का क्या फल होता है। जब इस प्रकार की बातें चल रही थी तब श्री कृष्ण के पास बैठी राधा रानी बड़े जोर से हंसने लगी। तब श्री कृष्ण ने कहा, राधिका क्यों हंसती हो? तब राधिका कहने लगी, भगवान यह अभी तक राधा नाम का महत्व नहीं समझ सके हैं। तब भगवान शंकर जी कहने लगे, महारानी राधिका के नाम का क्या असर है, आप हमें बताइए। तब राधिका जी कहने लगी, महादेव आप खुद सोचिए, इस व्यक्ति ने एक बार राधा का नाम जपा है, वह एक बार राधिका का नाम जपने से स्वर्ग लोक के सैर करके आया है, ब्रह्मदेव का ब्रह्मलोक में दर्शन करके आया है, आपके महादेव लोक में दर्शन करके आया है, आपके महादेव लोक में आपका दर्शन किया है। आज एक बार उच्चारण का प्रभाव यह आप सबको लेकर हमारे गौलोक।
धाम में आया और मेरे दर्शन और श्री कृष्ण के पूजन कर रहा है, इससे अधिक राधा नाम और फल क्या हो सकता है। जब राधिका जी ने इस प्रकार के एक बार राधा राम का पूरा महत्व बताया तो यमराज कहने लगे, यह तो बड़ा अनंत फल है। जो व्यक्ति नर्क में जाने वाला था वह एक बार उच्चारण से ही सब लोगों की यात्रा कर भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के चरणों में उपस्थित हो गया है, इससे अधिक फल और क्या हो सकता है। तभी फिर यमराज कहने लगे, भगवान क्या अब उसे नर्क में जाने की आवश्यकता नहीं है? तब श्री कृष्ण कहने लगे, धर्मराज, एक बार का राधा रानी के चरणों का दर्शन कर लिया है वह तो कभी नर्क में जा ही नहीं सकता है। तब वह भक्त जो वहाँ पर राधा रानी के दर्शन कर रहा था वह कहने लगा कि हे महारानी, मैंने तो संतों के भय में आकर आप राधा नाम का उच्चारण किया था, पर जो सच्चे हृदय से आपका नाम का उच्चारण करते हैं उन्हें तो जीवन में कोई भय होगा ही नहीं। वह तो नर्क की यात्रा भी कभी निक, कभी निकलेगा ही नहीं, वह तो सीधा आपके चरणों में समा जाएगा। तो इतना महत्व एक राधा नाम का है। सच्चे हृदय से राधा नाम का उच्चारण किया जाता है तो परमात्मा का साक्षात दर्शन हो जाते हैं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।